दोस्तों, देसी फसल को उगाने वाले किसानों के लिए आज हम देसी मशीन लेकर आए हैं। आज की वीडियो में आपको बनाना काटने के लिए देसी मशीन मिलेगी, जिनके इस्तेमाल के बाद आप खेत में कम मेहनत करके ज्यादा पैसे कमा पाएंगे। और बेरी को निकालने वाली एक हाई परफॉर्मेंस मशीन भी आज की वीडियो में है। तो जल्दी से वीडियो को एंड तक देखने के लिए बैठ जाइए। तो फिर देर किस बात की है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस कमाल के वीडियो को। नंबर आठ, banana cutting machine. Banana tree बहुत ही ज्यादा बड़ा तो नहीं रहता, लेकिन बनाना के इसमें से कट जाने के बाद ये खेत में अननेसेसरी तरीके से जगह को घेरता है। ऐसे बिना काम के खेत में खड़े हुए बनाना ट्री की कटिंग के लिए स्पेशली ये इक्विपमेंट बनाया गया है, जिसे हमारे देश में ही श्री कृष्णा ट्रेलर गुजरात द्वारा बनाया गया है। बनाना ट्री को ट्रैक्टर के जरिए अपने प्रोपेलर में ये खींच लेता है और जमीन से बनाना ट्री को कटिंग करने के बाद अपने अंदर लेकर इसका घूमता हुआ चक्र मजबूत प्लेट की मदद से बनाना ट्री के बहुत छोटे छोटे टुकड़े कर देता है। खेत से बनाना ट्री को काटने के बाद आप वहीं पर उसका डिसमेंटल भी काफी आसान तरीके से इसकी मदद से कर सकते हैं। ये डिस्क टाइप ट्रैक्टर के पीछे लगा हुआ ट्रेलर अपने अंदर मजबूत कटिंग ब्लेड रखता है, जो कटते हुए बनाना ट्री के बहुत टाइनी पार्ट कर देता है। नंबर सात, tractor reaper binder. Tractor के साथ खेत में फसल को लगाते वक्त आपने बहुत सारा काम ले लिया है और अब आपका ट्रैक्टर खाली पड़ा हुआ है, तो आप ट्रैक्टर ऑपरेटर ये इक्विपमेंट उसके साथ लगाकर ट्रैक्टर को फिर से काम पर पहुंचा सकते हैं। खेत में घूम रही गेहूं की फसल हो या चावल की, आप इसकी मदद से आराम से उसकी कटाई कर सकते हैं, वो भी काफी जेंटली तरीके से। ये इक्विपमेंट एक तरफ से खेत में चलते हुए ट्रैक्टर के पीछे फसल की कटाई करता है और उसका बंडल बनाता है। बंडल बनाने के बाद अपने सरफेस पर रोटेट करा देता है। रोटेटिंग पैनल के बाद फसल से बना हुआ बंडल इसके दूसरी तरफ से डिस्चार्ज हो जाता है कटाई करते वक्त ही, जिसके साथ आप अच्छे खासे साइज के बंडल बनाकर खेत की एक साइड पर उसे जमा सकते हैं। काम पर लगाने के साथ आपको सिर्फ ट्रैक्टर चलाना है या आप खुद ही फसल की कटाई करते वक्त अपनी मजबूत कटाई इक्विपमेंट्स के साथ आपको ट्रैक्टर से नीचे उतरने की तकलीफ नहीं होने देगा। नंबर छह, rice reaper binder machine. कुछ दिन पहले ही आपने चावल की खेती करते हुए सलमान खान को देखा होगा। अगर आप भी भाई की तरह चावल की खेती करते हैं और खेत में पूरे तरीके से चावल को और चावल बोने वाली फसल के बाद उसकी कटाई के लिए खूब ज्यादा मेहनत करते हैं, तो जरा इस मेहनत को रोककर ये मशीन अपने हाथ में ले लीजिए। जिस तरीके से साइकिल का हैंडल हम पकड़ते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से बस आपको ये मशीन अपने दोनों हाथों में पकड़ कर चलना है। मशीन जहाँ से भी निकलेगी महाशय चावल की कटाई के साथ उसके बंडल बनाकर भी खेत में पटकती रहेगी। राइस कटिंग के साथ ये मशीन चलते हुए उसके बंडल को काटने के बाद बांधती भी है और आराम से बंधे हुए बंडल आप इसकी कटाई के बाद खेत से उठा सकते हैं।
नंबर पाँच, four W reaper binder harvester. अगर आपको खेत में कटाई के वक्त काफी ज्यादा आराम चाहिए तो आप दो छोटे और दो बड़े टायर वाली इस harvester मशीन की खुली हुई चेयर पर बैठ सकते हैं। गेहूं के खेत में खड़ी हुई गेहूं की फसल को सिंगल ऑपरेशन में काट देने के लिए और काट देने के बाद उसका बंडल बनाने के लिए ये मशीन काम करती है। इसे आराम से एक व्यक्ति द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है। लंबे एरिया में आप इसके साथ भीड़ हार्वेस्टिंग की प्रोसेस को अकेले ही पूरा कर सकते हैं। खेत से गेहूं की कटाई के साथ उसके छोटे-छोटे बंडल भी इसकी मदद से बनाए जा सकते हैं। गेहूं की कटाई के लिए बस आपको इसके ऊपर बैठना है और धीरे-धीरे गेहूं की फसल के ऊपर इसे चलाते जाना है। ये फसल को काटेगी भी और बिना नुकसान पहुंचाए उसका बंडल बनाकर सही से रख भी देगी। नंबर चार, हाइड्रोलिक डिस्क हैरो। अगर आप बनाना फार्मिंग करना चाहते हैं और बनाना उगाने के लिए खेत की मिट्टी को स्मूथ करने के लिए बेहतर कल्टीवेटर चाहते हैं तो आप ये मशीन यूज कर सकते हैं। खेत में जमे हुए मिट्टी के बड़े-बड़े और कठोर ढेर को तोड़ने के लिए आप इसकी मेटलिक डिस्क को खेत की टॉप बेड पर रखकर चला सकते हैं। ट्रैक्टर के साथ कैसे कनेक्ट करके इसके टायरों को जमीन पर रखकर आप इसे आराम से कहीं भी लेकर जा सकते हैं और काम के वक्त मेटलिक डिस्क को जमीन पर रखकर खेत में काम किया जा सकता है। मल्टीपल मेटलिक डिस्क खेत की जमीन को बढ़िया कल्टीवेशन प्रोवाइड करती है, जिससे बनाना फार्मिंग में बनाना के ट्री की कटिंग के बाद हुए कचरे को भी छोटे-छोटे पार्ट में तोड़ा जा सकता है और मिट्टी को भी सही किया जा सकता है। नंबर तीन, सुगरकेन डेट्रेशिंग मशीन। शक्कर बनाने के लिए गन्ने का इस्तेमाल किया जाता है और इसीलिए लार्ज अमाउंट शुगर केन की कटाई के लिए स्पेशली बनाई गई है ये मशीन। लंबे लंबे साइज के गन्ने को काटने के लिए ट्रैक्टर के पीछे तेजी के साथ खुलने वाले इसके इक्विपमेंट गन्ने की फसल को जहां से भी गुजरते हैं जमीन पर लिटा लेते हैं। शुगर केन harvester मशीन चेन्नई में बनाई गई है, जिसे आप देसी शुगर केन harvesting machine भी कह सकते हैं। और अगर इसकी आपको जरूरत है तो आप इसे अरबाट चमैन डॉट इन पर जाकर देख भी सकते हैं और खरीद भी सकते हैं। नंबर दो, हैमको मिनी ट्रांसप्लांटर। राइस फार्मिंग करने वाले जानते हैं कि उन्हें कीचड़ में कितना ज्यादा हाथ पैरों को थकाना पड़ता है। राइस फार्मिंग सबसे ज्यादा मेहनत वाली फार्मिंग में आती है। चावल की पत्ती को खेत में लगाना पड़ता है कीचड़ के बीच रहकर, और हर राइस फ्लावर की पत्ती के लिए कीचड़ में अपने हाथ को डालना पड़ता है और उसे लगाना पड़ता है। यही चीज तो सलमान भाई ने लॉकडाउन के बीच करी है, जिसके बाद उनका पुराना सुल्तान वाला लुक लोगों को देखने को मिला है। लेकिन अगर आप सुल्तान लुक नहीं चाहते और राइस फार्मिंग को आसान बनाना चाहते हैं तो इस मशीन को खेत में कीचड़ के बीच आसानी से चला सकते हैं। चावल को खेत में अच्छे से बोने के लिए मशीन छोटे साइज की है और खेत की सॉफ्ट सोल पर आराम से चलती है। इसमें दो लोगों को आराम से बिठाया जा सकता है और राइस उगाने के लिए लगाई जाने वाली पत्तियों को इसके ऊपर जमा कर डिस्चार्ज ट्यूब पहुंचाने का काम किया जा सकता है। इसके आठ मल्टीपल हाथ हैं, जिनकी मदद से आप एक ही बार में आठ लंबी लाइन में राइस फार्मिंग के लिए पत्तियों को ढोने का काम कर सकते हैं। इसके मल्टीपल हैंड एक ही स्पीड पर काम करते हैं और एक ही जैसी दूरी पर पत्तियों को लगाते हैं। इसकी वजह से राइस फार्मिंग में आपको पहले से ही ज्यादा फायदा हो सकता है, वो भी कम मेहनत में।
नंबर एक, oxbow 7450 harvester. Harvesting मशीनें खेतों में कटाई के वक्त ज्यादातर फलों के साथ साथ पौधों को भी काट देती हैं और खेत में काफी ज्यादा नुकसान भी करती हैं। लेकिन बड़े साइज वाली और हाई कैपेसिटी वाली ये harvesting machine जो आप देख रहे हैं, खेत में उग रही ब्लूबेरी के पेड़ को बिल्कुल भी नुकसान नहीं होने देती। उसमें से ब्लूबेरी की कटाई के वक्त डाई नैरोटोमैक्स पिकिंग सिस्टम की मदद से ये ब्लूबेरी को उसके पेड़ से निकालती है। मशीन चलते वक्त पेड़ को अपने बीच में लेती है और बीच में लेने के बाद पेड़ से ब्लूबेरी को अपनी पैकिंग सिस्टम की मदद से निकाल लेती है और वो भी बिना नुकसान पहुंचाए। High performance ground driver 25 wider third 40 rear deck capacity के साथ ये मशीन खेत में चलती है। साइड में रोटेटिंग बेल्ट की मदद से फ्रूट को क्लीन भी करती है। बेरी को पेड़ से निकालने के बाद ये रोटेटिंग पैनल पर और उसके बैक पर बेरी को रख देती है। इसके बाद बेरी ऊपरी एरिया तक बेल्ट की मदद से पहुंच जाती है, जहां से बेरी को उठाकर स्टोरेज बैठक में रखा जाता है। इसके ऊपरी सरफेस पर कार्पेट एरिया है, जिसमें कई लोगों को काम करने की जगह मिलती है और कई सारे स्टोरेज बकेट भी इसकी ऊपरी सरफेस पर रखे जा सकते हैं। हाई क्वालिटी ब्लूबेरी हार्वेस्टिंग के लिए ये मशीन बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस देती है दोस्तों। दोस्तों, इस तरह की और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा और कौन सी harvesting machine आपको सबसे ज्यादा अच्छी लगी, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही। Good bye, bye bye.